नमस्कर दोस्तों स्वागत है का आपके अपने यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में आप जानेंगे तेजपत्टे के तेल के फाइदों के बारे में जी या दोस्तो, भारती रसोई में तेजपत्य का इस्तमाल भोजन का स्वाद और सुगंद बढ़ाने के लिए किया जाता है लेकिन इस तेजपत्य से एक तेल भी बनाया जाता है तो चलिए जानते हैं कि तेजपत्य के तेल से सहत को क्या-क्या फाइदे होते हैं तो दोस्तो इसका पहला फाइदा आता है बालों के लिए तेज पत्ते का तेल बालों से डेंडरफ को दूर करता है यह सिर में blood circulation को बढ़ा देता है जिससे बाल लंबे और घने बनते हैं इसके अलावा तेज पत्ते का तेल बालों में लगाने से सिर की जुएं और लिखों से तेल और एक बूंद जो जोबा oil मिलाकर लगाने से tension release होती है इसा माना जाता है कि इनका प्रियोग करने से tension दूर की जा सकती है दोस्तो इसका अगला फाइदा होता है इसकीन के लिए इस तेल में minerals, antioxidant और vitamin ज़्यादा होते हैं इस तेल को इसकीन पर लगाने से इसकीन soft, सा और केटानो रहित बन जाती है इस तेल यह तेल सकीन के लिए काफी लापकारी होता है दोस्तो इसका अगला फाइदा होता है फीवर यानिकी बुखार को दूर करने में सरजी उखाम को दूर करने के लिए तेल वेपर की तरह काम करता है यह शरीर से infection खत्म करता है और शरीर में गर्मी पेदा करता है दोस्तो इसका अगला फाइदा होता है मसल्स को रिलेक्स बनाने में जी हाँ दोस्तो इस तेल से शरीर की मालिश करने पर मसल्स रिलेक्स फेल करते हैं इसे blood circulation तेज बनता है इसलिए इस तेल का इस्तमाल माईग्रेन और सिर्दर्थ से आराम पाने के लिए भी किया जाता है दोस्तो इसका अगला गुण होता है एंटिबायोटिक में यह तेल शरीर में बेक्टिरिया माईक्रोब्स और फंगस को बढ़ने से रोकता है इस तेल को आप छोटे मोटे घाव फोडे फुनसी जलन आधी पल लगा सकते हैं इस तेल के कोई पते के तेल में दो से तीन बूंद औरेंज ओल और एक बूंद बदाम का तेल मिलाकर सेरपल लगाना चाहिए दोस्तो इससे क्या होगा कि आपको जो नीन आती है नीन में अगर कोई रुकावट है तो वो दूर होती है और अच्छी नीन लेने में यह आपकी काफी ज़दा मदद सिद्ध कर सकता है तो दोस्तो यह थी जानकारी तेज़ पते के तेल के बारे में इससे क्या क्या शरीर को बेनिफेस्ट होतकते हैं और स्वास्त के बारे में किस प्रकार से यह स्वास्त के लिया से आपके लिए फाइदे मन साबित हो सकता है तो दोस्तो यह थी अमार आज की जानकरी अगर वीडियो आपको पसंद आईए दोस्तो तो प्लीज इस वीडियो को प्यारा सा लाइक जरूर दें अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं तो मुलाकात होगी आपसे अगले वीडियो में तब तक के ल दाल रखें बहुत बहुत निवाद